हेलो नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों यहां पर आज jharkhand GK का क्लास नंबर 53 है, तिरपन नंबर क्लास है यहां पर। और हम लोगों का जो यहां पर टॉपिक चल रहा है वो झारखंड की राज्य व्यवस्था और उसी के अंतर्गत जो है वो JPSC है, झारखण्ड लोक सेवा आयोग, उससे संबंधित प्रश्न हम लोग यहाँ पर आज देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और, और उम्मीद करता हूँ कि आप करंट अफेयर्स जो है मॉर्निंग में आती है सुबह छः बजे, आप उसे भी देख रहे होंगे, आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो फ़ायदे मिल रहे होंगे उससे। और आपसे हमने प्रश्न पूछे हैं कि जीएस का क्लास चाहिए आपको या नहीं चाहिए, जनरल साइंस की क्लास जो है वो चाहिए या नहीं चाहिए, वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज का यहाँ पर झारखण्ड लोक सेवा आयोग से संबंधित प्रश्न जो है वो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। और आज का पहला प्रश्न है, झारखण्ड लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। वर्ष 2000 में हुआ था, 15 नवंबर 2000 को झारखंड लोक सेवा JPSC की यहाँ पर आ, स्थापना की गई थी, यहाँ पर गठन किया गया था। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड लोक सेवा आयोग की सदस्य संख्या कितनी है? यहाँ पर JPSC में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। कुल सदस्यों की संख्या जो है वो कितनी है, छः सदस्य हैं यहाँ पर। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो आप सभी को पता होगा इसका सही आंसर जो है वो option number D is right answer हो जाएगा। मुख्यालय जो है JPSC का, झारखंड लोक सेवा आयोग का, वो कहाँ पर है? रांची में है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है यहाँ पर, लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या कौन निर्धारित करता है? तो लोक सेवा आयोग के सदस्य जो है वो कितने सदस्य होंगे वहाँ पर, जैसे JPSC है तो JPSC में कितने सदस्य होंगे यह कौन निर्धारित करता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, राज्यपाल करते हैं। तो option number C is right answer हो जाएगा यहाँ पर, राज्यपाल जो है वो यहाँ पर लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या निर्धारित करते हैं। तो option number C is right answer यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। राज्यपाल जो है वो करते हैं यहाँ पर झारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति। तो यहाँ पर option number A is right answer यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, झारखंड लोक सेवा आयोग के सदस्य अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? त्याग पत्र जो होता है वो झारखंड लोक सेवा आयोग के यहाँ पर सदस्य जो भी हैं तो वो अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, तो राज्यपाल को यहाँ पर त्याग पत्र देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड में अराजपत्रित तथा राजपत्रित पदों की नियुक्ति के लिए संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा कौन आयोजित करता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, लोक सेवा आयोग करता है। कौन करता है? लोक सेवा आयोग करता है। यहाँ पर जितने सारे राजपत्रित और अराजपत्रित पदों की नियुक्ति होती है यहाँ पर राज्य में, वो लोक सेवा आयोग करता है, JPSC करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, झारखंड में प्रथम प्रतियोगिता परीक्षा कब आयोजित की गई थी? इसका गठन कब हुआ था? यहाँ पर 15 नवंबर 2000 को किया गया था, लेकिन जो एग्जाम हुआ था फर्स्ट टाइम जो प्रतियोगिता परीक्षा ली गई थी वो कब ली गई थी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा, 17 अगस्त 2003 को प्रथम फर्स्ट टाइम जो है वो यहाँ पर एग्जाम ली गई थी। तो option number A is right answer, याद रखिएगा 17 अगस्त 2003, वर्ष 2003 में प्रथम यहाँ पर प्रतियोगिता परीक्षा ली गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा, फटिक चंद्र हेम्ब्रम। कौन थे? फटिक चंद्र हेम्ब्रम थे, जो कि झारखंड लोक सेवा JPSC के प्रथम अध्यक्ष थे। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड लोक सेवा आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत यहाँ पर किया गया है? आर्टिकल नंबर, कौन से आर्टिकल नंबर के तहत यहाँ पर झारखंड लोक सेवा आयोग का गठन किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, आर्टिकल नंबर, अनुच्छेद नंबर यहाँ पर 315। ठीक है, आर्टिकल नंबर जो है आपका कौन सा है? 315 के तहत जो है वो राज्य में यहाँ पर लोक सेवा आयोग की गठन की जाती है। तो option number C is right answer यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, तो यहाँ पर देख लीजिए डिस्क्रिप्शन में अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक जो है यहाँ पर, और भाग जो है पार्ट 14 में आता है, ये भाग 14 में आता है। ठीक है, तो कुल जो पार्ट है कितने हैं, 22 पार्ट है हमारे संविधान में, उसमें से 14 नंबर पर पार्ट पर आता है। और आर्टिकल नंबर 315 से 323 जो है वो यूपीएससी और जो राज्य के लोक सेवा आयोग होते हैं उसके अंतर्गत इस आर्टिकल में यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो 315 के तहत जो है यहाँ पर आर्टिकल नंबर 315 अनुच्छेद नंबर 315 के तहत यहाँ पर लोक सेवा, राज्य लोक सेवा आयोग का गठन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग का गठन कब किया गया था? तो यहाँ पर यूपीएससी का पूछा जा रहा है कि जो है वो उसका गठन कब किया गया था। तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा, 1926 में, वर्ष 1926 में यूपीएससी का गठन किया गया था। ठीक है, तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? यूपीएससी का यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो यूपीएससी के यहाँ पर देख लीजिए सदस्यों की नियुक्ति जो है वो आ, कौन करते हैं? तो option number C is right answer हो जाएगा, यहाँ पर राष्ट्रपति करते हैं। तो राज्य में यहाँ पर जो नियुक्ति करते हैं वो राज्यपाल करते हैं, और जो राष्ट्र में वहाँ केंद्र में जो यहाँ पर यूपीएससी के संघ लोक सेवा आयोग की जो सदस्यों की नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति करते हैं। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और सदस्य अपना इस्तीफा किसे देते हैं? अपना इस्तीफा जो है वो किसे देते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा, राष्ट्रपति को देते हैं। किसको देते हैं? राष्ट्रपति को देते हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से कौन राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष को चुनता है? कौन जो है वो राज्य के लोक सेवा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष को चुनता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा। राज्यपाल जो है वो नियुक्त करते हैं यहाँ पर जो कार्यवाहक अध्यक्ष होते हैं उनको। ठीक है, तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों के पद को कौन हटा सकता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा, राष्ट्रपति करते हैं, हटा हटा सकते हैं। ठीक है, तो नियुक्ति करने का अधिकार जो है वो राज्यपाल को दी गई है, लेकिन यहाँ पर हटाने की जो प्रक्रिया है वो यहाँ पर राष्ट्रपति को दी गई है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी जो होगा सही आंसर हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में हम लोग यहाँ पर देख लीजिए, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को नियुक्त करने का अधिकार राज्यपाल के पास है, जबकि हटाने का जो है वो राष्ट्रपति के पास है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, एक लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष रिटायरमेंट के बाद कौन सा पद जो है वो धारण नहीं कर सकता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। किसी अन्य प्रदेश में लोक सेवा आयोग का जो है वो सदस्य नहीं बन सकता है। ठीक है, तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का वेतन और भत्ता पेंशन किस पर भारित होता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा। राज्य की संचित निधि पर यहाँ पर जो राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और सदस्य होता है उसको वेतन और भत्ता दिया जाता है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य लोक सेवा आयोग अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, छः वर्ष का होता है। ठीक है, इसमें दो कंडीशन है, या तो फिर बासठ वर्ष का यहाँ पर उम्र सीमा रखी गई है और मैक्सिमम जो है छः वर्ष रखा गया है। अगर यहाँ पर किसी व्यक्ति का यहाँ पर जो है वो सपोज that कि उनका उम्र अभी अट्ठावन वर्ष हो रहा है किसी सदस्य का जो नियुक्त हुए अध्यक्ष, तो इनको चार साल बाद ही जो है वो यहाँ पर आ, अपना कार्यकाल समाप्त करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस तरह से जो भी पहले आ जाए, पहले या तो छः वर्ष पूरा हो जाए या फिर बासठ वर्ष जो है दोनों में से कोई हो जाए, तो यहाँ पर उनको जो है वो कार्यकाल के अंतर्गत छः वर्ष या फिर बासठ वर्ष उम्र सीमा रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर होगा। अनुच्छेद 312 संघ तथा राज्य के लिए लोक सेवा आयोग, तो यहाँ पर ये 315 नंबर में आता है, ठीक है। 315 नंबर में यहाँ पर राज्य और जो संघ का है उस दोनों यहाँ पर आयोग की गठन की बात की गई है 315 नंबर में। तो यहाँ पर 312 में नहीं की गई है, 315 में की गई है। और 316 में देख लीजिए सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल यह डिस्क्राइब किया गया है, वर्णन किया गया है। और अनुच्छेद 332 में, सॉरी 20 में यहाँ पर लोक सेवा आयोग के कार्य यहाँ पर जो है वो क्या क्या कार्य है वो यहाँ पर वर्णन किया गया है। और अनुच्छेद 317 जो है यहाँ पर तो लोक सेवा आयोग की जो है बर्खास्तगी का यहाँ पर वर्णन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है 312 यहाँ पर गलत है, ठीक है, सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है झारखंड लोक सेवा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष जो है वो कौन है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। सुधीर त्रिपाठी है। कौन है? सुधीर त्रिपाठी जो है वही यहाँ पर वर्तमान अध्यक्ष है JPSC के, ये याद रखिएगा। चलिए, तो ये था आज का यहाँ पर महत्वपूर्ण GK संबंधित प्रश्न JPSC से यहाँ पर झारखंड लोक सेवा आयोग से। और उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ गलत लगता है तो आप कमेंट करके बताइएगा। आपको कुछ अगर इसमें आपको त्रुटि लगती है जितने सारे क्वेश्चन है या फिर किसी आंसर में, तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। उसको फिर से मैं आपको यहाँ पर जो है सही करके आपको बता दूँगा या फिर कमेंट बॉक्स में आपको बता दूँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। ज़रूर लाइक करिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए और हमारे Telegram group में भी ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी।